नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN News के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
फाडा ने कहा, मई में घटी कारों की बिक्री, कोविड 19 का असर। सेंसेक्स उछला तीन सौ उनसठ अंक, स्मॉल कैप भी पच्चीस हजारी।
बैंकिंग और वित्तीय क्षेत्र की कंपनियों में लिवाली से घरेलू शेयर बाजार दो दिन की गिरावट से उबरने में आज कामयाब रहे और बीएसई का सेंसेक्स तीन सौ अट्ठावन दशमलव तिरासी अंक यानी शून्य दशमलव उनसत्तर प्रतिशत की छलांग लगाकर बावन हजार तीन सौ दशमलव सैंतालीस अंक पर पहुंच गया।
नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी भी एक सौ दो दशमलव चालीस अंक यानी शून्य दशमलव पैंसठ प्रतिशत चढ़कर पंद्रह हजार सात सौ सैंतीस दशमलव पचहत्तर अंक पर पहुंच गया। दोनों प्रमुख सूचकांक सोमवार के रिकॉर्ड स्तर के काफी करीब है। मझोली और छोटी कंपनियों की तरफ निवेशकों का रुझान अधिक रहने से इनके सूचकांक नए रिकॉर्ड स्तर पर बंद हुए हैं। बीएसई का मिड कैप एक दशमलव छब्बीस फीसदी की बढ़त के साथ बाईस हजार आठ सौ पंचानवे दशमलव शून्य छह अंक पर और स्मॉल कैप एक दशमलव तिहत्तर प्रतिशत उछलकर पच्चीस हजार शून्य पंद्रह दशमलव उनबे अंक पर पहुंच गया। सेंसेक्स और सेंसेक्स नेक्सस पचास के बाद बीएसई में यह तीसरा सूचकांक है जो पच्चीस हजार के पार बंद हुआ है। बैंकिंग और वित्तीय कंपनियों के अलावा आईटी, टेक, धातु, स्वास्थ्य, दूरसंचार और रियलिटी समूह में भी अच्छी लिवाली रही। सेंसेक्स की कंपनियों में बजाज फाइनेंस का शेयर सात दशमलव उनतीस प्रतिशत मजबूत हुआ है। बजाज फिनसर्व में तीन दशमलव पचहत्तर फीसदी, भारतीय स्टेट बैंक में दो दशमलव छप्पन फीसदी और इंडसइंड बैंक में दो दशमलव शून्य दो फीसदी की बढ़त रही। Bureau report, BCN news.
Tata group की सब्सिडियरी टाटा डिजिटल ने ऑनलाइन फार्मेसी सेगमेंट में उतरने की तैयारी कर ली है। टाटा डिजिटल ने कहा है कि वह ऑनलाइन फार्मेसी कंपनी एमजी में बड़ी हिस्सेदारी खरीदने जा रही है। बिग बास्केट के बाद टाटा डिजिटल का डिजिटल इकोनॉमी में यह दूसरा महत्वपूर्ण स्टार्टअप अधिग्रहण है।
टाटा डिजिटल ने इस सप्ताह की शुरुआत में fitness startup Curefit health care में 75 मिलियन डॉलर करीब 550 करोड़ रुपए का निवेश करने की घोषणा की थी। इस डील के तहत क्योरफिट के को फाउंडर मुकेश बंसल टाटा डिजिटल से प्रेसिडेंट के तौर पर जुड़ेंगे। Tata group e commerce segment में दमदार तरीके से उतरने के लिए सुपर ऐप लाने की योजना बना रहा है। हाल ही में किए गए अधिग्रहण और निवेश से टाटा ग्रुप के सुपर ऐप को मजबूती मिलेगी। Bureau report, BCN news.
Automobile डीलरों की संस्था federation of automobile dealers association FADA ने कहा कि कोविड 19 महामारी की दूसरी लहर के चलते पैदा हुए व्यवधान के कारण यात्री वाहनों की खुदरा बिक्री अप्रैल 2021 की तुलना में मई 2021 में उनसठ प्रतिशत घटकर पचासी दशमलव सात सौ तैंतीस इकाई रहेगी।
फाड़ा ने एक हजार चार सौ सत्तानवे क्षेत्रीय परिवहन कार्यालयों में एक हजार दो सौ चौरानवे से वाहन पंजीकरण के आंकड़े जमा कर यह रिपोर्ट तैयार की है। इस साल अप्रैल में यात्री वाहनों की दो लाख आठ हजार आठ सौ तैंतीस इकाई बिकी थी। फाड़ा ने बताया कि दोपहिया वाहनों की बिक्री भी पिछले महीने तिरपन प्रतिशत घटकर चार लाख दस हजार सात सौ सत्तावन इकाई रही, जो अप्रैल में आठ लाख पैंसठ हजार एक सौ चौंतीस इकाई थी। इसी तरह वाणिज्यिक वाहनों की बिक्री भी पिछले महीने सैंसठ प्रतिशत घटकर सत्रह हजार पाँच सौ चौंतीस इकाई रही, जो अप्रैल में इक्यावन हजार चार सौ छत्तीस इकाई थी। तिपहिया वाहनों की बिक्री पिछले महीने छिहत्तर प्रतिशत घटकर पाँच हजार दो सौ पंद्रह इकाई रह गई, जो इस साल अप्रैल में इक्कीस हजार छह सौ छत्तीस इकाई थी। ट्रैक्टर की बिक्री भी पिछले महीने सत्तावन प्रतिशत घटकर सोलह हजार छह सौ सोलह इकाई रही, जो अप्रैल में अड़तीस हजार दो सौ पचासी इकाई थी। Bureau report, BCN news.
खाद्य सुरक्षा नियामक एफएसएसएआई ने खाद्य व्यापार परिचालकों के लिए इस साल 1 अक्टूबर से नगद रसीदों या खरीद चालान पर एफएसएसएआई लाइसेंस या पंजीकरण संख्या का उल्लेख करना अनिवार्य किया है। एफएसएसएआई ने इस संबंध में एक ताज़ा आदेश जारी किया है।
विशिष्ट जानकारी की कमी के कारण शिकायतें अनसुलझी रहती हैं। इस कदम से उन उपभोक्ताओं को मदद मिलेगी जो एफएसएसएआई नंबर का उपयोग करके किसी विशेष खाद्य व्यवसाय के खिलाफ ऑनलाइन शिकायत दर्ज कर सकते हैं। एफएसएसएआई के आदेश में कहा गया है कि लाइसेंसिंग और पंजीकरण अधिकारियों को नीति का व्यापक प्रचार करने और 2 अक्टूबर 2021 से इसका कार्यान्वयन सुनिश्चित करने का निर्देश दिया गया है। Bureau report, BCN news.
Bharat का कृषि और संबद्ध उत्पादों का निर्यात वर्ष 2020 और 21 में सत्रह दशमलव चौंतीस प्रतिशत बढ़कर इकतालीस दशमलव पच्चीस अरब डॉलर पर पहुंच गया और चालू वित्त वर्ष में भी वृद्धि की गति बने रहने की उम्मीद है। एक शीर्ष सरकारी अधिकारी ने बृहस्पतिवार को यह जानकारी दी। वाणिज्य सचिव अनूप वदा अनाज, गैर बासमती चावल, गेहूं, बाजरा, मक्का और अन्य मोटे अनाज के निर्यात में भारी वृद्धि देखी गई। पहली बार कई संकुल से निर्यात हुआ है। उदाहरण के लिए वाराणसी से ताजी सब्जियों और आमों का निर्यात और चंदौली से काले चावल का निर्यात किया गया। खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
फाड़ा ने कहा, मई में घटी कारों की बिक्री, कोविड 19 का असर। सेंसेक्स उछला तीन सौ उनसठ अंक, स्मॉल कैप भी पच्चीस हजारी।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसे अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।